दिल्ली वालों को इस वक्त भरोसा नहीं है कि कब पानी का लेवल जो है वो कम होगा और यही वजह है कि जो लोग निचले इलाके में रह रहे हैं वो अपना सारा सामान लेकर अब सुरक्षित जगह पर जा रहे हैं। ये तस्वीर आपको मयूर विहार से मैं दिखा रही हूँ, ग्राउंड ज़ीरो से, जहाँ पर जो लोग निचले इलाके में थे वो सभी अपना जो सामान है वो धीरे-धीरे करके लेकर आ रहे हैं और पानी के सहारे ही चल करके अब सुरक्षित जगह पर जाएंगे। सुरक्षित जगह क्या है? फ्लाईओवर। मयूर विहार फ्लाईओवर के नीचे ये सभी लोग इस वक्त रह रहे हैं और जिनको जहां जगह मिलेगी, हाईवे किनारे हो या किसी फुटओवर ब्रिज के किनारे हो, ये सभी इसी तरीके से रहेंगे। और ये तस्वीर देखिए, चूँकि इनका सामान निचले इलाके में जहाँ पर इन्होंने घर बनाया था वहाँ पर फंसा हुआ था पिछले कई दिनों से, और धीरे-धीरे कर अब ये सभी सामान लेकर इधर आपको ऊंची जगह पर आते हुए नजर आएंगे। इनसे मैं बातचीत करूंगी, लेकिन एक बार फिर से मैं आपको तस्वीरें दिखाऊं, चूंकि मयूर विहार और इसके आसपास में जो भी यमुना किनारे जो नीचे की इलाके में जो लोग रह रहे हैं वो लगभग एक हफ्ते से पानी की वजह से परेशान हैं और पानी धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है। और यही वजह है कि जो उम्मीदें थी वो भी अब कम होती हुई दिखाई दे रही है। उम्मीद इस बात की कि क्या पानी का जो लेवल है वो थोड़ा कम हो ताकि राहत की सांस ली जा सके, लेकिन जिस तरह से प्रेडिक्शंस आ रहे हैं और जो यमुना का, अ, लेवल है वो घटने के बजाय बढ़ रहा है। हालांकि बीते 24 घंटे में बारिश नहीं हुई है, लेकिन हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। आप, मैं आपको रोकूंगी नहीं, लेकिन ये पानी कहाँ से लेकर आए?
मैडम ये नलका है, ये प्याऊ लगाया हुआ है, वो भी इतने पानी में डूब गया है और वहाँ से ला रहे हैं गायों के लिए चारा करना है और चारा भी सारा डूब गया, तो वही परेशानी है।
अच्छा, अच्छा,
अब पानी ढो ढो के रोड पे ले आते हैं, गायों का चारा तो करना पड़ेगा ना।
गाय कहाँ? गाय सुरक्षित है?
हाँ मैडम, गाय सुरक्षित है, रोड पे बांधी हुई है गाय फिलहाल, और उनके बच्चे भी रोड पे बांध दिए हैं। बस चारे की प्रॉब्लम पड़ेगी और आना था तो हम मेहनत करने में तो कोई वही नहीं है। और सब पब्लिक को हमने बाहर निकलवाया है सबको।
चलिए मैं आपको, आप अपना नाम बता दीजिए भाई साहब।
मेरा नाम राधे कृष्ण शर्मा है मैडम।
शर्मा जी, मैं आपको बिल्कुल तंग नहीं करूंगी, आप, आप जाएं, शुक्रिया। आ, आप, आप प्लीज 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 आप इधर से आ जाइए। ये हेलमेट है और ये व-, बिस्तर है, इधर आ जाइए, पहले तो कीचड़ से बाहर आ जाइए।
हाँ।
क्या नाम है आपका?
राम सिंह।
कहाँ से? आपका घर नीचे है?
हाँ, नीचे कर है।
तो अभी ये सामान लेकर आ रहे हैं, बाकी सामान निकाल लिया?
हाँ। हाँ, कछु पर आए डूब रहा है, पर आए झुग्गी में बाकी सामान पर आए जो आए आए मिल रहा है सो लेके आ रहे हैं पानी।
पहले क्यों नहीं लेकर आ गए? आपको लग रहा था कि बारिश खत्म होगी तब जाएंगे,
हाँ, बारिश खत्म हो गया, अब नहीं आएगा पानी, फिर पानी आ गया।
इसलिए।
हाँ, इसलिए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप, आप जाइए। ये देखिए चारपाई आपको नजर आ रही होगी और इसी तरीके से जो लोग आप इस उम्मीद में थे कि बारिश कम होगी और सामान लेकर वो आ जाएंगे, अब धीरे-धीरे जैसे बारिश, आ, की आशंका है और जो प्रेडिक्शंस हैं उस लिहाज से अब लोग तैयारी कर रहे हैं कि जो भी सामान मेरा थोड़ा बहुत बचा था उसको वापस लेकर आना है। चारपाई रह गई थी अंदर।
हम्म, चारपाई रह गई अंदर।
क्या नाम है आपका?
सुलेंदर नाम है मेरा। सुलेंदर।
क्या करते हैं सुलिंदर जी?
खेती।
खेती। अभी तो खेती नहीं हो पा रही होगी।
ना।
जहाँ तो यमुना खादर से झुग्गी झोपड़ी सकती सफ़ाई कर रही है दिल्ली सरकार, चूती आ कहीं ना गाली कहाँ दे रहा हूँ मैं?
गाली नहीं, मैं ठीक है।
दिल्ली सरकार कति चूतिया है।
ये ये आपको देखिए तस्वीरें इस पूरे, चूंकि मैं थोड़े निचले जगह पर आ गई हूँ ताकि आपको सिर्फ तस्वीरें दिखा सकूँ। इस पूरे इलाके में पानी है और जो इस यहाँ पर झुग्गी झोपड़ी में रहते थे, जो इस उम्मीद में थे बारिश कम होगी, वो सभी अब बाहर ऊंचे ऊंचे इलाके पर गए हैं। सरकार ने व्यवस्था की है उनके लिए ताकि वो अगले कुछ दिनों तक महफूज रह सके। लेकिन जो सामान, चूंकि कोई भी इंसान अगर घर बनाता है तो घर में तमाम वो चीज़ें होती हैं जिससे वो एक सुचारू ढंग से अपना जीवन जी सके और इसी कोशिश में लगा होता है इंसान। और ऐसे में जब बाढ़ आती है और एक झटके में सारा सामान लेके चली जाती है तो इंसान के पास उम्मीद के सिवा कुछ नहीं रहता है। और उसी उम्मीद के भरोसे जो थोड़ा बहुत सामान लोगों के पास बचा वो लेकर के अब धीरे धीरे कर वापस लौट रहे हैं। अपने सहयोगी राजेंद्र के साथ निधिश्री, एबीपी न्यूज़, दिल्ली।